pension धारकों के लिए एक बार फिर से ज़बरदस्त खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक pension लाभार्थी हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। जी हाँ, एक मई 2023 से pension धारकों को ज़बरदस्त खुशखबरी मिलने वाली है। यानी कि एक लाख साठ हज़ार pension लाभार्थियों को जो बुजुर्ग हैं, साथ ही तीस हज़ार तीन सौ चौवन एकल नारी और छः सौ तिरानवे दिव्यांगों की pension में सरकार की तरफ से बढ़ोतरी की गई है। अब यह बढ़ोतरी कितनी की गई है उसके बारे में भी बताएंगे, किसको कितनी pension अब बढ़कर मिलने वाली है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप भी एक pension लाभार्थी है और जानना चाहते हैं कि आपकी pension में सरकार ने कितनी बढ़ोतरी की है और आपको कब से यह pension बढ़कर मिलने वाली है, तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Pension धारकों के लिए सरकार की तरफ से ज़बरदस्त खबर जारी कर दी गई है, जिसमें प्रति माह मिलने वाली पेंशनरों को pension राशि में बढ़ोतरी कर दी गई है। यानी कि जो pension प्रति माह लाभार्थियों को मिलती है उस राशि में सरकार की तरफ से बढ़ोतरी की गई है। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की तरफ से जारी आदेश अनुसार बढ़ी हुई राशि एक मई 2023 से देय होगी। यानी कि जो pension में बढ़ोतरी की गई है वह आपको अभी नहीं मिलने वाली है। यह pension आपको बढ़कर एक मई 2023 से मिलना शुरू हो जाएगी। यानी कि जो आपकी pension आपको मिलने वाली है बढ़कर, वह मई महीने की pension आपको बढ़कर मिल सकेगी। जिसमें जिले में दोस्तों यहाँ पर जो वृद्ध जन हैं उनकी संख्या एक लाख छः हज़ार तीन सौ चालीस है। वहीं एकल नारी की संख्या तीन हज़ार तीन सौ चौवन है। वहीं दोस्तों आपकी तेईस हज़ार छः सौ तिरानवे विशेष योग्यजनों को लाभ मिलेगा। मसलन दोस्तों, मई माह की pension जून में मिलने वाली pension राशि में देय होगी। जैसे कि हमने आपको बताया है कि जो आपकी pension है वह मई महीने की, जी हाँ दोस्तों, मई महीने की pension आपकी बढ़ाई जाएगी, जो कि जून में वह आपको मिल सकेगी। अब दोस्तों यहाँ पर कितनी pension बढ़ाई गई है उसके बारे में भी हम आपको बताते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि यहाँ पर सामाजिक सुरक्षा pension में पाँच करोड़ इकतीस लाख सत्तर हज़ार रुपये और वहीं एकल नारी योजना में एक करोड़ इक्यावन लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये का सरकार पर अतिरिक्त भार पड़ने वाला है। यानी कि जो सरकार की तरफ से pension में बढ़ोतरी की गई है, यहाँ पर सामाजिक सुरक्षा pension योजना के अंतर्गत जो सरकार पर भा, भार आने वाला है वह पाँच करोड़ इकतीस लाख सत्तर हज़ार रुपये का भार आएगा। वहीं अगर एकल नारी योजना की बात की जाए जिसमें महिलाओं को pension दी जाती है, एकल नारी योजना के अंतर्गत एक करोड़ इक्यावन लाख बहत्तर हज़ार रुपये का सरकार पर अतिरिक्त भार यहाँ पर पड़ने वाला है। वहीं नया वित्तीय वर्ष शुरू शुरू हो चुका है। साथ ही जिले में राज्य सरकार द्वारा बजट घोषणा में सभी वर्ग के pension को प्रति माह मिलने वाली pension में वृद्धि के बाद सामाजिक सुरक्षा, वृद्धावस्था, विधवा, परिवक्ता, तलाकशुदा, एकल नारी pension का लाभ एक मई से दोस्तों दिया जाएगा। एक मई से pension में बढ़ोतरी हो जाएगी, जो आपको अगले महीने pension बढ़कर आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगी। दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, सामाजिक सुरक्षा वृद्धावस्था pension में पिछहत्तर वर्ष से कम, पिछहत्तर वर्ष से कम आयु वर्ग यहाँ पर जो है वह दोस्तों एक लाख छः हज़ार तीन सौ चालीस लोगों को लाभ मिलेगा। वहीं एकल नारी में अट्ठारह से पिछहत्तर आयु वर्ग की जो संख्या यहाँ पर है वह तीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस लाभार्थी है जिन्हें लाभ दिया जाएगा। अगर आप भी एक योग्य pension लाभार्थी हैं, आप योग्य व्यक्ति हैं और आपने अभी तक pension के लिए अप्लाई नहीं किया है तो आप pension के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आप आने वाली pension का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वहीं तेईस हज़ार छः सौ तिरानवे विशेष योग्यजन लाभार्थी होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों संख्या भी दी गई है, उम्र भी दी गई है कि किन व्यक्ति को यह लाभ मिलने वाला है, किस उम्र के व्यक्तियों को यह pension दी जाएगी, उसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है। साथ ही आपको बता दें कि जो सरकार की तरफ से pension में बढ़ोतरी की गई है वह प्रति माह आपकी एक हज़ार रुपये बढ़ोतरी की गई है, यानी कि एक हज़ार रुपये पेंशन बढ़ाई गई है प्रति माह। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सके और आप सबसे पहले जानकारी को प्राप्त कर सकें। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।